हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम बलराम मीना है और आप देख रहे हैं मेरा हिंदी यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Hindi Mastermind. फ्रेंड्स, आज का जो अपना वीडियो का टॉपिक है वो है Photoshop से रिलेटेड और इस वीडियो में हम जानेंगे कि किसी भी इमेज के ऊपर जो text लिखा होता है उस text को हम कैसे रिमूव कर सकते हैं, उस text को हम उस इमेज से कैसे हटा सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए हम अपने वीडियो की तरफ चलते हैं। सबसे पहले आपको Photoshop ओपन करना है। अपना Photoshop ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पे वो फाइल ओपन करनी है जो फाइल आपको यहाँ पे एडिट करनी है। तो मैंने यहाँ पे ये फाइल ओपन कर ली है। मैं यहाँ पे ये फाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ और ओपन पे क्लिक कर दिया। अब आपको यहाँ पे मान लीजिए कि ये जो logo बना हुआ है ये इस टाइप का थोड़ा सा डिज़ाइन बना हुआ है और ये जो नेम लिखा हुआ है इसको आपको यहाँ से हटाना है। तो ये बहुत ही सिंपल तरीके से हट सकता है, आपको ज़्यादा कुछ मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। देख लीजिए कैसे इसको हटाना है, बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसानी से इसको हट, हटा सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना जो यहाँ से इस साइड से आप देखिए चौथे नंबर का जो टूल है उस पर राइट क्लिक करना है और आपको देखना है कि ये नीचे वाला जो टूल है इसको सेलेक्ट करना है। अब आपको क्या करना है, जो इमेज के ऊपर से जो text हटाना है उस text को आप सेलेक्ट कर लीजिए, इसके इसको आप सेलेक्ट कर लीजिए, थोड़ा सा माउस से अच्छे से चलाइए और माउस से इसको सेलेक्ट कर लीजिए। अब वापस से कंट्रोल माइनस में थोड़ा सा जूम जूम आउट करता हूँ और इसको ड्रैग करके माउस से ड्रैग कीजिए और इसको वहाँ पे छोड़ दीजिए जहाँ का जहाँ इस जगह से जो इसका बैकग्राउंड है उससे थोड़ा सा मैच करता हो, ऐसी जगह पे इस चीज़ को छोड़ दीजिए। ये देखिए मैंने यहाँ पे छोड़ा तो यहाँ से वो जो text लिखा हुआ था वो रिमूव हो चुका है और ये जो इस टाइप का एरिया है ये यहाँ पे बना हुआ आ गया है। एक बार फिर से करता हूँ, ये लिखा हुआ है, मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ। इसको सेलेक्ट करने के बाद में वापस से कंट्रोल माइनस यानी कि जूम आउट, इसको ड्रैग किया और यहाँ पे ला करके वापस छोड़ दिया। देखिए फ्रेंड्स कितने आसानी से हम लोगों ने वो नाम हटा दिया है। अब यहाँ पे आपको ये हटाना है, इस टाइप से डिज़ाइन बनी हुई है तो इस डिज़ाइन को भी हटाने के लिए आपको क्या करना है, इसको सेलेक्ट करना है और इसको देखना है कि बिल्कुल बराबरी में आपका जो ये होगा बिल्कुल बराबर होना चाहिए, ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए, वरना थोड़ा सा ऊपर नीचे हुआ और आपका ये जो बॉर्डर है ये थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। तो अब आप देखिए वो कितनी आसानी से वो भी हमने रिमूव कर दिया। अब इसको यहाँ से भी आप रिमूव कर सकते हैं। इसको रिमूव करने के लिए देखिए सेलेक्ट किया और ये देखिए मैंने यहाँ पे कर दिया। अब ये थोड़ा सा यहाँ पे गहरा बना हुआ है तो इसको भी मैं थोड़ा सा इससे मैच करती हुई जगह पे छोड़ दूँगा। तो इससे देखिए थोड़ा सा ये इस टाइप से। तो देखिए फ्रेंड्स, ये कितनी आसानी से रिमूव हो चुका है। ये तो हमने एक तरीका जाना, ये सबसे सिंपल था इसलिए सबसे पहले बता दिया। अब हम दूसरी इमेज के ऊपर दूसरा एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ से एक और फाइल ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से ये वाला फ़ोटो ओपन कर लेता हूँ। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अगर आप चाहे तो वही टूल यूज कर सकते हैं और अगर आप नहीं चाहे तो आपको क्या करना है, फर्स्ट टूल सेलेक्ट करना है और यहाँ से उस text को, उस चीज़ को, उस एरिया को सेलेक्ट कर लेना है जिस एरिया को आपको इससे रिमूव करना है। और सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पे कलर्स के नीचे वाली लेयर पे आपको क्लिक करना है। नीचे वाली लेयर पे क्लिक करने के बाद में आपको इसी इमेज के बैकग्राउंड पे एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको ओके करना है। ओके करने के बाद में कंट्रोल के साथ डिलीट की प्रेस करनी है। अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ डिलीट की प्रेस करने से वो इमेज रिमूव का जो बैकग्राउंड है वो रिमूव हो जाएगा। तो चलिए दूसरा तरीका हो गया। अब मैं यहाँ पे तीसरी इमेज को ओपन कर लेता हूँ और आपको तीसरे तरीके से बता देता हूँ। ये एक और लिखा हुआ है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे इस इस लाइन में वापस से फर्स्ट लाइन में पाँचवें नंबर पे जो टूल आता है क्लोन टूल इसको हम बोलते हैं। इस क्लोन स्टैम्प टूल को आपको सेलेक्ट करना है। इसको सेलेक्ट करने के बाद में आपको जो श्योर होना है कि जो फर्स्ट वाला टूल है वही आपको सेलेक्ट रहे, सेकंड वाला ना रहे, फर्स्ट वाला टूल आपको सेलेक्ट करना है। अब उसके बाद में आप यहाँ से चाहे तो इस ब्रश की जो साइज़ अभी आप देख पा रहे हैं इस साइज़ में ये ब्रश है, अपने अकॉर्डिंग आप अपनी जिस टाइप से आप इसको मैनेज करना चाहते हैं उस साइज़ का आप इसको कर लीजिए। और उसके बाद में आपको यहाँ पे ओपेसिटी कम ज़्यादा भी आप यहाँ से कर सकते हैं और नहीं तो आप अपनी इमेज के ऊपर आ जाइए। अब अपनी इमेज के यहाँ पे आने के बाद में आपको एक बार अल्ट की प्रेस करके रखनी है और माउस का जो कर्सर है उस कर्सर को उस जगह से ले जाइए, उस जगह पर ले जाइए जहाँ की जगह को आपको क्लोन करना है। जिस जगह को आपको यहाँ शो करवाना है उस जगह पर अपने माउस का कर्सर ले जाइए और एक बार क्लिक कर दीजिए। देखिए मैं यहाँ पे ये इस जगह पे इस जगह को मैं मिटाना चाहता हूँ और इस तरीके से मैं इस जगह को इस टाइप की बनाना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे गया, अपना माउस कर्सर यहाँ पे लेके गया और यहाँ पे मैंने अल्ट की प्रेस कर दी। अल्ट की दबाते दबा कर रखते हुए यहाँ पे मैंने कीबोर्ड से अल्ट की दबा कर रखते हुए यहाँ पे मैंने एक बार क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद में मैं यहाँ पे आ गया। अपना कोई की यहाँ पे आपको प्रेस करके नहीं रखनी है, आपको माउस कीबोर्ड की सारी की छोड़ देनी है। अब आपको माउस से यहाँ पे हल्के हल्के से ड्रैग करना है। देखिए फ्रेंड्स, वो वहाँ से क्लोन हो रहा है। जैसा कि इसका नाम है क्लोन टू, तो उसी टाइप से ये वहाँ से उसको क्लोन कर रहा है। तो ये बहुत ही सिंपल है और देखिए ये वहाँ पे बिल्कुल वैसा का वैसा ही मैच हो रहा है। एक बार फिर से मैं यहाँ से इसको क्लोन कर लेता हूँ। फिर से देखिए, और आप देख पा रहे हैं ये बहुत ही आसानी से, देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही सिंपल तरीके से मिट चुका है। ये जो अपनी पहले इमेज थी वो इस टाइप से दिखी हुई थी। अब जो अपनी बाद की इमेज है, हमने जब एडिट कर दिया, इस इमेज से नाम रिमूव कर दिया, तो वो इस टाइप से नज़र आ रही है। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज के जो जितने तरीके थे, जिस तरीके, जिन तरीक़ों से आप इनको रिमूव कर सकते थे, जो सिंपल थे, सबसे आसान थे, वो तरीके मैंने आपको अब आज बता दिए हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपने जाना है कि कैसे किसी भी इमेज के ऊपर से आप कोई सा भी text रिमूव कर सकते हैं, और ये बहुत ही सिंपल तरीके से था, बहुत ही आसानी से था। जैसे जैसे आप इसको एक दो बार यूज़ करेंगे आप इसके फ्रेंडली हो जाएंगे और आप आसानी से इस चीज़ को यूज़ कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। और उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। इसका नाम है Hindi Mastermind. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you friends.